Hi friends, my name is Gaurav and you are watching GRK video. बहुत बड़ी गुड न्यूज़ यहाँ पे लेके आया हूँ फ्रेंड्स, आप सभी लोगों को मिलेगी बहुत बड़ी राहत। देखिए फ्रेंड्स, दो साल तक के ईएमआई moratorium आपको मिलने जा रहा है, जहां पे मिलेगा आपको home loan, loan against property, car loan, education loan, Cashbean और Kreditbee जैसे एप्लीकेशन पे moratorium. तो देखिए फ्रेंड्स, किस तरह से moratorium के लिए अप्लाई करना है और किस तरह से यहाँ पे प्रोसेस होगा, सभी डिटेल्स मैं यहाँ पे आपको बताने वाला हूँ। प्लीज ये वीडियो को लास्ट तक के देखना और फ्रेंड्स हो सके तो यार ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, वीडियो को लाइक करना और अभी तक के अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो यार प्लीज एक बार सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा दो। एंड फ्रेंड्स, आने वाले सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। So let's get started. तो देखिए फ्रेंड्स, सिंपली आप सभी लोगों को पता होगा कि यहाँ पे इकतीस अगस्त को अपना moratorium खत्म हो चुका है। इसके बाद में सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पे ऑर्डर दिया था आरबीआई को कि यहाँ पे आप 28 सितंबर तक के कुछ ना कुछ डिसीजन इसके ऊपर जरूर लेंगे, या फिर आपको एक्सटेंशन करना है Loan Restructuring के ऊपर आप क्या किस तरह से करेंगे और इंटरेस्ट के ऊपर इंटरेस्ट जो लग रहा है इसके ऊपर क्या डिसीजन होगा। इसके लिए सुप्रीम कोर्ट ने अट्ठाईस तारीख को हियरिंग रखी है, जो कि अभी आने वाले दो दिनों में है। तो देखिए फ्रेंड्स, आपको मैं बताना चाहूंगा कि यहाँ पे इसके पहले यहाँ पे State Bank of India, H D F C bank और बाकी अन्य सरकारी बैंक और यहाँ पे प्राइवेट बैंक ने अनाउंसमेंट कर दिया है कि इनको Loan Restructuring में आप दो साल का ईएमआई moratorium दे सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, आपने किसी भी तरह का यहाँ पे लोन लेके रखा होगा, जैसे कि होम लोन, इसके बाद में फ्रेंड्स यहाँ पे loan against property, car loan, education loan, consumer loan और ऑनलाइन सभी तरह के लोन के लिए फ्रेंड्स ये अप्लाइड होगा। तो देखिए फ्रेंड्स, किसी भी तरह का लोन आपने यदि लिया है तो आपको किसी भी तरह का टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, क्योंकि फ्रेंड्स सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पे तो आरबीआई का ऑर्डर दे ही दिया है कि अट्ठाईस सितंबर तक के आप किसी भी कस्टमर को यहाँ पे परेशान नहीं करेंगे, उनका अकाउंट एनपीए डिक्लेयर नहीं करेंगे। और फ्रेंड देखिए, यहाँ पे अट्ठाईस तारीख को बहुत बड़ा डिसीजन आने वाला है, जो कि फ्रेंड्स आप सब और यदि फ्रेंड्स आप स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के ग्राहक हैं तो देखिए आप सभी लोग को एक अच्छी गुड न्यूज़ में लेके आया हूँ, जहां पे फ्रेंड्स आपको स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के वेबसाइट पे मिल जाएगा Loan Restructuring के लिए यहाँ पे प्रोसेस। तो देखिए फ्रेंड्स, आप स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की Loan Restructuring के लिए प्रोसेस कर सकते हैं, hdfc के लिए सेम कर सकते हैं, एक्सिस बैंक के लिए सेम कर सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ऑनलाइन जो भी एप्लीकेशन है अभी फिलहाल इनका कुछ भी यहाँ पे न्यूज़ नहीं आया, इन्होंने कहीं पे शेयर नहीं किया है कि, कि किस तरह से अभी आगे काम होगा। लेकिन फ्रेंड्स आप सभी लोग को बताना चाहूँगा कि आपको जो भी मॉरेट पीरियड में इंटरेस्ट लगा है, इसके इंटरेस्ट के ऊपर इंटरेस्ट आपको अभी यहाँ पे वेवर हो जाएगा। और इसके बाद में फ्रेंड्स आपको दो साल का Loan Restructuring जरूर मिलेगा। और फ्रेंड्स इसमें आप दो साल तक के ईएमआई moratorium ले सकते हैं। इसका मतलब फ्रेंड्स ये बैंक के ऊपर डिपेंड होगा कि आपको कितने महीने के लिए यहाँ पे ईएमआई moratorium देना है। तो लेकिन फ्रेंड्स आपको home loan, loan against property ऐसे सभी लोन के लिए अप्लाई होगा। और अट्ठाईस तारीख को आने वाले जो भी हियरिंग में सुप्रीम कोर्ट क्या डिसीजन देता है, ये अभी तो सुप्रीम कोर्ट आपको बताएगा 28 तारीख को। लेकिन फ्रेंड्स आप देखिए इसके ऊपर कंटिन्यूसली काम चल रहा है, सेंट्रल गवर्नमेंट भी इसके ऊपर काम कर रही है, सुप्रीम कोर्ट कंटिन्यूसली गवर्नमेंट को यहाँ पे इसके ऊपर काम करने के लिए प्रेशराइज कर रही है। और यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स आपको आरबीआई का कुछ ना कुछ डिसीजन भी ये 28 तारीख को जरूर आ जाएगा, क्योंकि फ्रेंड्स सुप्रीम कोर्ट यहाँ पे अच्छा खासा इसके ऊपर काम कर रही है। तो देखिए आप सभी लोगों के लिए एक राहत भरी गुड न्यूज़ आ सकती है 28 तारीख को। तो प्लीज़ यार मैं लेटेस्ट न्यूज़ यहाँ पे लेके आऊँगा, तो प्लीज़ मेरे चैनल पे बने रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और ये वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तो चलो फ्रेंड्स यार आज के लिए इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट टाइम, तब तक के लिए गुड बाय।